तो मैं आपको एक पीस जो है तोड़कर दिखाता हूँ। तो अंदर से आप हमारे नानखटाई का जो है टेक्सचर आप देख सकते हैं किस तरीके का है। आप इसे ट्राई करोगे, आपको बहुत ही बढ़िया लगने वाली है नानखटाई। तो आज हम बनाने वाले हैं एकदम डिफरेंट टाइप की नानखटाई। वो एकदम डिफरेंट इसलिए होने वाली है क्योंकि मैंने आज तक बेकरी में जितना भी मुझे एक्सपीरियंस रहा है, कभी भी मैंने जो है बिना घी के नानखटाई अभी कोई भी biscuit नहीं बनाया है। तो आज हम बनाने वाले हैं बिना घी के और बिना डालडा के, बिना मार्जरीन के, सिर्फ और सिर्फ रिफाइंड ऑयल से मैं आपको नानखटाई बनाकर सिखाने वाला हूँ कि आपको जो है खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगने वाली है। तो hello and welcome to my YouTube channel Rajesh bakery cafe. तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं आज के हमारी बिना घी और डालडा और देसी घी के बिना नानखटाई आप कैसे बना सकते हो। तो हमें अपनी नानखटाई बनाने के लिए सबसे पहले तो हमें यहाँ पर लेना है रिफाइंड ऑयल, और रिफाइंड ऑयल आपको लेना है सत्तर ग्राम, यानी कि सेवेंटी ग्राम आपको जो है इसमें रिफाइंड ऑयल डालना है। तो यहाँ पर मैंने जो है सत्तर ग्राम रिफाइंड ऑयल डाल दिया है और उसके बाद हम इसमें डालेंगे दही। तो दही आपको इसमें ज़रूर डालना है, अगर आपको बेकरी वाला टेस्ट चाहिए नानखटाई में तो आपको जो है दही ज़रूर डालना है। वैसे मैं आपको बेकरी स्टाइल में ही सिखा रहा हूँ तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको इसमें जो है दही का यूज़ ज़रूर करना है। तो यहाँ पर आपको दही लेना है बीस ग्राम। दही से क्या होता है, हमारे जो नानखटाई होती है वो उसमें ऊपर से जो है एक दरारें सी आ जाती हैं, जिससे कि हमारी नानखटाई ऊपर से देखने में भी बहुत ज़्यादा मतलब कि अच्छी लगती है और उसका अंदर का जो टेक्सचर है वो भी बहुत अच्छा आ जाता है। तो आपको दही ज़रूर डालना है। उसके बाद आपको इसमें डालना है Suger Powder. Suger Powder आपको लेना है 90 ग्राम, यानी कि 90 ग्राम हम इसमें जो है Suger Powder का यूज़ कर रहे हैं। आप इसमें जो है दाने वाली चीनी मत डालना, भूरा खंडी आपको इसमें डालनी है। तो यहाँ पर हमने इसमें रिफाइंड ऑयल और Suger Powder जो है डाल दी है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे हम घोल लेंगे। दही भी हमने इसमें डाला है, दही और तीनों इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छी तरीके से इसमें घोलेंगे। इस तरीके से आपस में अच्छे से आपको इसे मिक्स कर लेना है। हमारी जो आज की नानखटाई होने वाली है वो एक स्पेशल होने वाली है। तो स्पेशल मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ना तो मैंने इसमें बटर का यूज़ किया है, ना ही इसमें मैंने घी यूज़ किया है। मैं आपको सिर्फ और सिर्फ जो है रिफाइंड ऑयल के बेस पर जो है नानखटाई की रेसिपी लाने वाला हूँ। बेकरी में जो है रिफाइंड ऑयल पर बहुत कम ही रेसिपी बनाई जाती हैं, ज़्यादातर हम जो है घी के साथ ही बनाते हैं। कभी हमने जो है नानखटाई नहीं बनाई है ऑयल से, बट मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स जो है बेकरी स्टाइल वाले ही रखे हैं, सिर्फ मैंने घी को रिफाइंड ऑयल से रिप्लेस किया है। तो मैं जो है इसमें घी का यूज़ नहीं कर रहा हूँ। बाकी जो टेस्ट आपको मिलेगा वो एकदम बेकरी स्टाइल वाला टेस्ट ही मिलेगा। बहुत ही अच्छी आपको हमारी नानखटाई की रेसिपी लगने वाली है। तो इस तरीके से आपको अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद हम इसमें जो है बाकी के ड्राई इंग्रेडिएंट्स डालेंगे।
तो बाकी के जो हमें ड्राई इंग्रेडिएंट डालने हैं वो आपको डालने हैं। सबसे पहले तो आपको इसमें डालना है Custard Powder. Custard Powder आपको ज़रूर यूज़ करना है, इससे आपके नानखटाई का जो कलर है वो बहुत अच्छा आता है और टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आता है, क्योंकि ये वनीला फ्लेवर का मैंने जो इसमें Custard Powder डाला है। तो अगर आप इसमें वनीला फ्लेवर का जो है Custard Powder यूज़ करते हो या फिर कोई भी फ्लेवर का Custard Powder यूज़ करते हो तो फिर आपको जो है इसमें एसेंस डालने की या फिर इलायची वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वैसे अगर आप इलायची डालना चाहते हो डाल सकते हो, क्योंकि उसका जो है वो सेंस ऑफ मतलब कि जो खुशबू है वो अलग ही आती है। तो मैं तो इसमें नहीं डालूंगा इलायची वगैरह, क्योंकि हमने इसमें वनीला फ्लावर का जो कस्टर्ड डाल दिया है। तो उसके बाद हम इसमें डालेंगे milk Powder. यहाँ पर milk Powder भी आपको 10 ग्राम ही लेना है, 10 ग्राम Custard Powder और 10 ग्राम milk Powder. यहाँ पर जब हम बेसन यूज़ करके नानखटाई बनाते हैं ना, तो इतना ज़्यादा टेस्टी लगती है हमारी नानखटाई कि मैं आपको क्या बताऊँ। तो मैं यहाँ पर जो है फुल बेसन नहीं यूज़ कर रहा हूँ, थोड़ी क्वांटिटी में जो है बेसन ले रहा हूँ और बाकी मैं इसमें Maida ऐड करूँगा। तो यहाँ पर जो आपको बेसन डालना है वो डालना है 40 ग्राम, यानी कि 40 ग्राम आपको जो है बेसन डालना है। 40 ग्राम बेसन डालने के बाद हम इसमें डालेंगे 80 ग्राम Maida. तो यहाँ पर हमने जो है डाल दिए हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे Baking Powder और Baking सोडा। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, बेकरी में हमने कभी भी मतलब बिना अनमुनिया के नानखटाई नहीं बनाई है आज तक मेरी लाइफ में। मतलब मुझे जितना एक्सपीरियंस है, कम से कम मुझे 10 साल बेकरी में काम करते हुए, मैं बहुत छोटा था तभी आ गया था, तब से आज तक मैंने बिना अनमुनिया के नानखटाई बेकरी में कभी भी बनते नहीं देखी है। बट मैं यहाँ, यहाँ पर आपको जो है बिना अनमुनिया के बता रहा हूँ, ताकि आपको जो है किसी कोई कोई लोग होते हैं जिन्हें मतलब कि अनमुनिया खाना बहुत कम पसंद होता है, क्योंकि वो थोड़ा सा जो है नहीं अच्छा होता है, तो इसलिए हम यहाँ पर जो है Baking Powder का यूज़ करेंगे और Baking सोडा का। तो यहाँ पर जो Baking Powder मैं इसमें डाल रहा हूँ वो डाल रहा हूँ one by two T S P से जो है एक टी एस पी हमें इसमें Baking Powder डाल देना है। और उसके बाद Baking सोडा भी आपको one by two T S P से एक टी एस पी डालना है, बस थोड़ा सा नीचे रखना, बहुत ज़्यादा पूरा भरा नहीं रखना है आपको। उसके बाद हम क्या करेंगे, अपने डो को हम मिक्स करेंगे। तो मैं इसे बाहर निकाल लेता हूँ और स्पैचुला से हम इसे अपने डो को मिक्स करने वाले हैं। इस तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। तो मैंने हल्का हल्का इसे मिक्स कर लिया है। बाकी अब हम हाथों से इसे मिक्स करेंगे, क्योंकि हाथों से मिक्स करेंगे तो हमें पता लग जाएगा हमारा डो मिक्स हो चुका है और हम उसे मिक्स करना बंद कर देंगे। अगर हम स्पैचुला से मिक्स करते रहेंगे तो हमारा डो जो है ओवर मिक्स हो जाएगा, और अगर हमारा डो ओवर मिक्स हो गया तो हमारी नानखटाई फिर अच्छी नहीं बनेगी, खस्ता नहीं बनेगी।
तो मैं एक चीज़ आपको कहता हूँ, अगर आपको लगे कि आपका डो जो है इस तरीके से भूरा भूरा लग रहा है, बहुत ज़्यादा मतलब कि आपस में डिटैच नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, इसमें थोड़ा सा दही आपको और डाल देना है। पानी का आपको इसमें यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है, ना ही आपने इसमें और रिफाइंड ऑयल डालना है। मैं इसमें थोड़ा सा जो है, यानी कि अभी इतना बुरबुरा है तो मैं इसमें जो है 20 ग्राम दही और ऐड कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने जो है 20 ग्राम दही ले लिया है तो मैं इसमें डाल दिया हूँ और अब हम इसे मिक्स कर लेते हैं। इससे ज़्यादा आपको दही का यूज़ नहीं करना है, इतने में ही आपका डो जो है एकदम परफेक्ट बन जाएगा। आप देख सकते हैं ये मतलब आपस में डिटैच होना स्टार्ट हो गया है। आपके सामने ये एकदम हमारा डो मतलब रेडी होने वाला है बिल्कुल। तो हमारा डो एकदम परफेक्ट रेडी हो चुका है नानखटाई बनाने के लिए। तो अब हम क्या करेंगे, हम अपने डो को जो है फ्रिज में रखेंगे लगभग 10 मिनट के लिए, ताकि हमारा डो एकदम अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए। तो हमने अपने डो को जो है फ्रिज से निकाल लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, अपने डो के पीसेस हम कट करेंगे जो है। तो मैं यहाँ पर जो अपने नानखटाई का पीस रखने वाला हूँ, वो रखने वाला हूँ 25 ग्राम का। तो इस तरीके से आपको वेट करके हर एक पीस जो है बनाना है। तो मैंने यहाँ पर 25 ग्राम का एक पीस जो है बना लिया है। तो उसके बाद आपको क्या करना है, इसे हम इस तरीके से जो है गोल कर लेंगे। इस तरीके से आपको गोल कर लेना है और उसके बाद हम इसे ट्रे में रख लेंगे ओवन की। इस तरीके से जो है आपको ओवन की ट्रे में रख लेना है। तो मैं सारे पीस जो है वेट करके गोल करके ओवन की ट्रे में रख लेता हूँ फटाफट। तो हमने यहाँ पर सारे नान खटाई के पीसेस जो है रेडी कर लिए। आप देख सकते हैं मैंने 12 पीस जो है नान खटाई के रेडी किए हैं। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें हम थोड़े से जो है कटे हुए badam लिए थे, उसे हम इस तरीके से नान खटाई के ऊपर हम रख देंगे और हल्का सा हमें प्रेस करना है, बहुत ज़्यादा नहीं प्रेस करना है, हल्का सा बस। तो मैंने अपनी सारी नान खटाई के ऊपर badam लगा दिए हैं। तो अब मैं इसे फटाफट बेक होने के लिए डाल देता हूँ। तो इसे आपको बेक करना है 180 डिग्री पर। तो मैंने अपने ओवन को पहले ही जो है प्रीहीट कर लिया था। तो मैं इसे अब फटाफट जो है बेक होने के लिए डाल देता हूँ। तो मैं इसमें टाइम लगा देता हूँ 25 मिनट का। राडें आपको हमेशा दोनों ही ऑन करके रखना है और आपको इसे बेक करना है 180 डिग्री पर। तो अब हम अपनी नान खटाई को बेक होने देते हैं। तो नान खटाई हो बेक हो चुकी है और हमारी नान खटाई को बेक होने में समय लगा है तीस मिनट। तो मैं अब इसे बाहर निकाल लेता हूँ।
तो ये रही हमारी नानखटाई, आप देख सकते हैं कितनी जो है बढ़िया बेक होकर निकली है, आप देख सकते हैं हमारी नानखटाई। तो आप इसे एक बार ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। तो मैं आपको एक पीस जो है तोड़कर दिखाता हूँ। तो अंदर से आप हमारे नानखटाई का जो है टेक्सचर आप देख सकते हैं किस तरीके का है। आप इसे ट्राई करोगे, आपको बहुत ही बढ़िया लगने वाली है नानखटाई। जो लोग इसे मतलब कि घी या देसी घी या डालडा में आप नहीं बनाना चाहते हैं तो आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। ये रेसिपी आपको मतलब जैसे कि हम डालडा या घी से जब बनाते हैं ना तो उतनी ज़्यादा खस्ता तो ये नहीं होती है, बट ये थोड़ी नॉर्मल खस्ता होती है और आपको ये पसंद आएगी ज़रूर एक बार अगर आप इसे ट्राई कर सकते हो बनाने के लिए। और टेस्टी तो आपको ये पूरा लगने वाली है।